Hi friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा skin whitening and brightening soap share करूंगी जो आपकी स्किन को वाइटन करेगा, स्मूथ बनाएगा, साथ ही पिंपल्स, एक्नी या फिर सनबर्न की वजह से जो भद्दे डार्क स्पॉट्स हो जाते हैं उन्हें भी लाइटन करेगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल का बटन आता है उसे भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिल जाए। सबसे पहले हमें इस सोप को बनाने के लिए एक सोप बेस की ज़रूरत है। इसके लिए आप कोई भी ग्लिसरीन वाला सोप या फिर ऑनलाइन जो सोप बेस अवेलेबल होते हैं वो भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर पियर्स का सोप यूज़ कर रही हूँ। सोप बेस को आपने एक ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेना है या फिर आप चाहें तो छोटे-छोटे क्यूब्स में भी इसे कट कर सकते हैं। बट सोप ग्रेट करने से ये जल्दी पिघलता है, इसलिए मैं ग्रेट कर रही हूँ। अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे दो विटामिन ई की कैप्सूल्स। ये एक्नी, पिंपल्स या फिर जो डार्क स्पॉट्स हुए होते हैं वो लाइटन करेगा और स्किन को स्मूथ भी बनाएगा। फिर ऐड कर ले एक पिंच टर्मरिक यानी कि हल्दी, एक नींबू की बाहरी स्किन को पील करके बनाया हुआ पाउडर और एक स्पून शहद। बस अब इस ग्रेटेड सोप को हम कुछ इस तरह के डबल बॉयलर में मेल्ट होने के लिए रख देंगे। इसे करीब दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये ऑलमोस्ट मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें भी ऐड कर लेंगे, जो कि है हाफ स्पून दरदरा पिसा हुआ ओट्स का पाउडर, हाफ स्पून नीम का पाउडर। आप नीम के पाउडर की जगह आंवला का पाउडर भी ले सकते हैं। एक टीस्पून केओलिन क्ले। ये स्किन वाइटनिंग में फर्स्ट यूज़ से ही अमेजिंग रिजल्ट्स देता है। इसके परचेस लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहें तो वहां से इसे बाय कर सकते हैं। बस अब सभी चीज़ों को हमें मिला लेना है और फिर इसे किसी प्लास्टिक के कंटेनर में तुरंत ही शिफ्ट कर देना है। अब इसे हम आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये सोप बनकर रेडी है। इस सोप को आपने फेस या फिर पूरी बॉडी पर यूज़ कर सकते हैं। आप रोज़ाना इस सोप से दो से तीन बार अपने फेस को वॉश करें। ये स्किन टोन को दो से तीन दिनों में ही दो शेड लाइटर करेगा। साथ ही आप देखेंगे कि सात दिन के अंदर ही आपके डार्क स्पॉट्स भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो गए हैं। सो दोस्तों, I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जल्दी से इस वीडियो को लाइक करके शेयर करें और मुझसे पर्सनली जुड़ने के लिए मुझे मेरे सोशल मीडियाज़ जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे फॉलो करें। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी ऑन कर दें।